हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब? राधे राधे जी। आई होप सब अच्छे ही होंगे। आज मैं लेके आई हूँ मिल्क पाउडर की barfi ki recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होगी, लगेगी तो बहुत ही tasty. आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। ये ले लिया हमने मिल्क पाउडर एक कटोरी, ये लिया हमने आधा कप देसी घी, ये लिया हमने एक कटोरी शुगर, ये ले लिया हमने पिस्ता एक चम्मच, आधा चम्मच लेंगे इलायची का पाउडर जिसे कि मैंने कूट लिया है। ये ले लेंगे एक एक बड़ा चम्मच बादाम जिसे कि मैंने चॉप कर लिया है। अब हम एक बाउल लेंगे, मिक्सिंग बाउल, उसमें डाल देंगे सारा मिल्क पाउडर जो हमने घी लिया है। वो एकदम से सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा कर कर ही डालेंगे। इसका एक हम बैटर तैयार करेंगे सॉफ्ट सा। हाथ से अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, ज़्यादा घी बिल्कुल नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अच्छे से करते रहे हाथ से, फिर थोड़ा सा घी डालेंगे, फिर हाथ से अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। हाथ से ऐसे करके देखेंगे, देखिए इकट्ठा हो रहा है तो ये हमारा बैटर तैयार है। बस इतना ही घी डालना है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे आधा आधी कटोरी पानी। जितनी हमने चीनी ली थी उसे आधा हम पानी डालेंगे। फिर उसमें डालेंगे चीनी और गैस को चला देंगे हाई फ्लेम पे और इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। हमने एक चाशनी बनानी है, इसको अच्छे से चाशनी बना करके तैयार करनी है। इसके लिए हमारे वीडियो में एंड तक बनी रहिए। आज की बर्फ़ी बहुत ही tasty बनने वाली है। हमारे घर में तो सबको पसंद आई ये बर्फ़ी, आप भी ट्राई करके देखिए, बहुत ही tasty लगती है। ये देखिए इसमें ऑयल आने लगी है। पत अच्छे से बनानी है, ज़्यादा पत को नहीं पकाना है। अगर आप चाशनी को ज़्यादा पका देंगे तो ये बर्फ़ी सूख जाएगी, सॉफ्ट नहीं बनेगी, इसलिए अच्छे से ज़्यादा नहीं पकाना है। ये देखिए ऑयल आने लगे, अच्छे से मिक्स करते रहे, बीच बीच में चलाते रहे। ये देखिए एक तार वाली चाशनी बनकर तैयार है, आपको दिख रहा होगा, बिल्कुल ऐसे ही बननी चाहिए एक तार। अब इसमें डाल देंगे हम मिल्क पाउडर, इसको अच्छे से चलाते जाएंगे। जब हम इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे गैस को बिल्कुल ही धीमा कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए, अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इस स्टेज पे आपको अच्छे से मिक्स करते रहना है, एक मिनट के लिए भी नहीं छोड़ना है और इसका कलर भी चेंज नहीं करना है मिल्क पाउडर का। थोड़ी देर के लिए, दो चार मिनट के लिए इसे पकाना है ताकि कच्चा ना लगे, अच्छे से पक जाए। जो ये पतला है ये ठंडा होने के बाद अब गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए थोड़ी देर के लिए पकाएंगे इसे। देखिए हमने पकाया, थोड़ा सा हल्का सा कलर चेंज हो गया है।
चलाते जाएँगे। देखिए कढ़ाई से छूटने लगा है, ये मान लो ये बैटर हमारा तैयार है। अब कढ़ाई से चिपक नहीं रहा है। मिल्क पाउडर की बर्फ़ी बहुत ही tasty लगती है, इसका अलग अलग से ही टेस्ट आता है। आप भी recipe ट्राई करके देखना, आपको भी अच्छी लगेगी। देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है हमने इसे। जब तक इसे पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाएँ। अगर तेज़ गैस पर आप इसे पकाएँगे तो जल जाएगा। ये देखिए अब कढ़ाई से ये छूटने लगा है, बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। घी भी बहुत ही परफेक्ट है इसमें, और घी नहीं डालेंगे। अब गैस को कर देंगे बंद, थोड़ा सा इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इतने में हम अपनी बर्फ़ी की ट्रे तैयार करेंगे। आप कोई भी ट्रे या कोई भी प्लेट ले सकते हैं। अब इसमें हम ट्रे में लगाएँगे घी। अगर आप कोई भी प्लेट या कोई भी ट्रे लेंगे उसमें थोड़ा सा घी लगा दीजिएगा ताकि अच्छे से बर्फ़ी हमारी निकल सके। अब ले लिया हमने ये बटर पेपर, उसे भी हम ऐसे अच्छे से सेट कर देंगे। घी लगाने के बाद ये बटर पेपर अच्छे से सेट हो जाएगा। अगर हम घी नहीं लगाते तो बटर पेपर ऊपर हो जाता है, सेट नहीं हो पाता। अब बटर पेपर लगाने के बाद भी हम इसमें घी लगाएँगे अच्छे से, क्योंकि बटर पेपर चिपके ना बर्फ़ी से, अच्छे से निकल जाएगा बर्फ़ी। घी लगा दिया है इसमें हमने। जो हमारा बैटर है बर्फ़ी का वो थोड़ा सा ठंडा हो गया, यानी ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, थोड़ा सा ठंडा ही करेंगे। अब इस ठंडा होने के बाद इसमें डालेंगे ट्रे में, सारा बैटर डाल देंगे इस ट्रे में अच्छे से। ये आपको पतला लग रहा होगा, ये ठंडा होने के बाद अपने आप ही गाढ़ा हो जाएगा। बस इतना ही पतला रखना है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा पकाएंगे तो ये जल सकता है। ये देखिए सारा हमने इसमें डाल दिया है ट्रे में, अच्छे से डाल देंगे। गर्म होगा तो इसलिए आप स्पैचुले से ही डालें, हाथ से मत डालें। ये देखिए हमने सारा डाल दिया ट्रे में। अब इसे ट्रे को टैप टैप करके सेट करना होगा, ये अपने आप ही एक शेप ले लेगा। देखिए सेट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप से ही इसमें शेप आ जाएगी। ये देखिए हमने टैप टैप कर दिया है, ये आ गई इसमें शेप। अब इसमें हम गार्निश करेंगे ड्राई फ्रूट। आप कोई भी अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट गार्निश कर सकते हैं। ये लेंगे हम कटा हुआ पिस्ता, इसमें गार्निश करेंगे। फिर कर देंगे कटे हुए बादाम और कटे हुए काजू। पिस्ते को हमने पतला पतला चॉप कर लिया है, अच्छे से इसमें चार सारे तरफ लगा देंगे। फिर लगाएंगे हम इसके ऊपर बादाम चॉप किए हुए।
लगा दिया है हमने। काजू भी आप लगा सकते हैं। फिर ले हम इसे स्पैचुले से प्रेस कर देंगे ताकि जो ड्राई फ्रूट है अंदर से अंदर चले जाए अच्छे से। ऊपर ऊपर रहेंगे तो निकल सकते हैं अच्छे से। प्रेस करने के बाद इसे हम तीन चार घंटे के लिए रख देंगे। ठंडी जगह पर रखें, फ्रिज में बिल्कुल ना रखें। अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो ये टाइट हो जाएगी ज़्यादा, इसलिए हमने रख दिया है तीन चार घंटे के लिए ठंडी जगह पर। अच्छे अच्छे से सेट हो जाएगी, फ्रिज में रखने की ज़रूरत ही नहीं है। ये देखिए अच्छे से ये सेट हो गया, तीन चार घंटे के बाद देखा है तो ये हो गया अच्छे से सेट। अब इसे हम बटर पेपर के साथ ही निकाल लेंगे, चॉपिंग बोर्ड पे रखेंगे। अब इसके हम पीसेस कट करेंगे। आप छोटे बड़े पीसेस कैसे भी अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। देखिए हमने बटर पेपर से निकाल दिया, थोड़ा थोड़ा बटर पेपर छुड़ा रहे हैं तो देखिए कितनी आसानी से छूट रहा है। इसलिए जो घी लगाया था वो आसानी से छूट रहा है, अगर घी ना लगाते तो चिपक जाता, फिर उतरता भी नहीं। अब इसे हम कट करेंगे पीसेस में। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही tasty बर्फ़ी बनकर तैयार होती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही बनाना इसे आसान है। आप भी ये recipe ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही tasty लगेगी गाइस। ये देखिए अब पीसेस मैं कट कर रही हूँ, आपको कट करने से ही पता चल रहा होगा कि कितनी सॉफ्ट है, कितनी आसानी से कट रही है ये बर्फ़ी। ऐसे ही हम पीसेस कट कर लेंगे। हम मीडियम कट करेंगे, छोटे बड़े ज़्यादा पीसेस नहीं करेंगे, मीडियम ही कट कट करेंगे पीसेस। कितनी आसानी से कट रही है ये बर्फ़ी। आप भी ये recipe ट्राई करके देखिए, आपको ये recipe कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हम मिलते हैं वीक में थ्री डेज़, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को इवनिंग में फाइव पी एम पे। आप ये recipe ज़रूर देखिएगा और आप भी अपने घर पर बर्फ़ी बनाकर देखिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये बर्फ़ी कैसे लगी। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कीजिए। आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब और फेसबुक और इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म पर जाकर देख सकते हैं। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए take care and Radhe Radhe ji. Thanks for watching.